आज इस वीडियो में देखेंगे कि पुराने वोटर कार्ड को हम नए वोटर कार्ड में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, हम नए वोटर कार्ड को कैसे order कर सकते हैं। आज इस वीडियो के अंदर फुल प्रोसेस दिखाने वाला हूं, तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखना, क्योंकि यहाँ पे पुराने वोटर कार्ड को नए वोटर कार्ड के अंदर कन्वर्ट करने वाले हैं। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। पुराने वोटर कार्ड को नए वोटर कार्ड के अंदर कन्वर्ट करने के लिए या फिर नया वोटर कार्ड order करने के लिए आपको किसी भी ब्राउजर के अंदर आ जाना है। यहाँ पे लिखना है voter ECI, voter ECI portal यहाँ पे लिखना है आपको। ये पहला ही पोर्टल आ जाता है, हमें इसी के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद में यहाँ पे पोर्टल ओपन हो जाता है, तो थोड़ी देर वेट करना है। इसके बाद में यहाँ पे आपको सबसे पहले तो आपको इसके अंदर लॉगिन करना पड़ेगा और ये सेम काम आप वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन से भी कर सकते हैं, बहुत आसान है, वहाँ पर भी आप ये चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर भी आपको लॉगिन तो करना ही पड़ेगा। तो यूजर आईडी यहाँ से भी आप क्रिएट कर सकते हैं और सेम यूजर आईडी आप वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन के अंदर यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों यदि यूजर आईडी आपके पास नहीं है तो साइन अप के ऊपर क्लिक करेंगे। यदि और आसान तरीके से आपको यूजर आईडी बनानी है तो आप voter I voter helpline application के अंदर चले जाइए, वहाँ पे आसानी से आप यूजर आईडी क्रिएट कर सकते हैं। अब हमारे पास यूजर आईडी है, यहाँ पे पासवर्ड है और हम यहाँ पे ओटीपी रिक्वेस्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ पे लॉगिन करेंगे। मैं लॉगिन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको सारी चीज़ें दिखाता हूँ। सर्विस पोर्टल पे हम लॉगिन हो चुके हैं, वोटर ईसीआई पोर्टल पे हम लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पे आने के बाद में आपको फॉर्म्स देखते हैं। यहाँ पे पहला तो आपको नया नया फॉर्म मिलता है अभी ये नया आवेदन करने के लिए, ये एनआरआई के लिए नया आवेदन करने के लिए। अब इसके अब दोस्तों यहाँ पे आपको जो एक मिलता है यहाँ पे ये ऑप्शन फॉर्म्स एट, फॉर्म एट यहाँ पे जो आपका पुराना voter card voter ID card है, पुराने वोटर आईडी कार्ड को नए वोटर आईडी कार्ड के अंदर कन्वर्ट करने के लिए फॉर्म एट आपको फिल करना पड़ेगा। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे शिफ्टिंग ऑफ रेजिडेंस या फिर correction of entries in existing जो भी इलेक्ट्रो रोल है, उसके बाद में रिप्लेसमेंट ऑफ इपिक या मार्किंग ऑफ पीवीडी। यहाँ पे ये इस फॉर्म को आपको फिल करना है। फिल फॉर्म के ऊपर क्लिक करेंगे, फिल फॉर्म के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं दो ऑप्शन आपको मिलते हैं। पहला एप्लीकेशन, क्या एप्लीकेशन आप सेल्फ के लिए कर रहे हैं या फिर अदर के लिए कर रहे हैं। तो यहाँ पे फिलहाल अदर के लिए हम कर रहे हैं तो अदर के ऊपर क्लिक करते हैं। यदि आपके सेल्फ के ऊपर क्लिक करेंगे तो सेल्फ के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो आपका आईडी के साथ लिंक होगा mobile number, sorry EPIC ID, उसी का यहाँ पे करेक्शन होने वाला है। जैसे मैं यहाँ पे कर लेता हूँ, मैं खुद का कर लेता हूँ यहाँ पे। उसके बाद मैं सबमिट के ऊपर क्लिक करूंगा। यदि आप अदर का करोगे तो यहाँ पे आपको इपिक नंबर एंटर करने पड़ेंगे। सेल्फ का कर रहा हूँ तो वही सेम प्रोसेस रहने वाला है। अदर का करेंगे तो इपिक नंबर आपको एंटर करना पड़ेगा। इसके बाद में आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपकी डिटेल्स आ जाती है। यहाँ पे देख सकते हैं आपका स्टेट आ जाता है, आपका जो एससी आ जाता है, इसके बाद में पार्ट नंबर आ जाता है, सीरियल नंबर और नाम सब कुछ यहाँ पे मेंशन रहता है।
इसके बाद में आपको ओके के ऊपर क्लिक करना है। यदि लगता है जो डिटेल्स है आपकी सही है तो आप ओके के ऊपर क्लिक कर सकते हैं कि ये मेरा ही रिकॉर्ड है। इसके बाद में आपको ओके के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद में आपके सामने ऑप्शन आएगा एप्लीकेशन किसके लिए है, तो यहाँ पे हमारा जो है रिप्लेसमेंट करने वाले हैं हम इपिक आईडी को, इपिक कार्ड को, sorry EPIC ID, EPIC card को हम रिप्लेसमेंट करने वाले हैं। तो हमें यहाँ पे क्या करेंगे, issue of replacement EPIC without correction. तो मैं, मुझे करेक्शन नहीं करना है कार्ड के अंदर, मुझे यहाँ पे इपिक आईडी को रिप्लेसमेंट करना है, मतलब इपिक कार्ड को मुझे रिप्लेस करना है। तो हम यहाँ पे करेंगे issue replacement EPIC without correction, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यदि कोई करेक्शन आपको करना है तो आप करेक्शन कर सकते हैं, यहाँ पे करेक्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। यदि दोस्तों करेक्शन किसी का पुराना है तो करेक्शन जरूर करें, करेक्शन करोगे तो आपका मोबाइल नंबर लिंक हो जाएगा, बहुत सारी चीजें उसके अंदर लिंक हो जाएगी। तो आप करेक्शन कर ले। यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, करेक्शन नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे मुझे इश्यू करना है नया कार्ड। यदि आ, किसी का मोबाइल नंबर लिंक है, क्योंकि इस बार मोबाइल नंबर है फॉर्म एट बहुत सारे लोगों का भरा, भरा गया था, फॉर्म सिक्स भी भरा गया था, सिक्स बी जो आधार कार्ड वाला था, फॉर्म सिक्स बी ना कि सिक्स, सिक्स नए के लिए होता है, सिक्स बी जो कि आधार कार्ड लिंक करने के लिए भरा गया था, जो कि यहाँ पे बीएलओ के द्वारा भरा गया था। तो कई लोगों के मोबाइल नंबर तो बीएलओ ने ही लिंक कर दिए थे। तो हमें तो यहाँ पे नया कार्ड इश्यू करना है, फिर कार्ड को रिप्लेसमेंट करना है। तो हम यहाँ पे issue of replacement EPIC without correction के ऊपर क्लिक करेंगे और फिर ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप ओके के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपकी सारी की सारी डिटेल्स आ जाती हैं। तो मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ। अब यहाँ पे आपके कुछ स्टेप्स होंगे, जो कि पहला तो होगा select state, district, AC, PC, वो सेलेक्ट करने हैं। उसके बाद में आपकी डिटेल्स होगी, सबमिट फॉर्म, डिक्लेरेशन आपको करना है, फिर सबमिशन करना है। अब देखिए हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो डिटेल्स के ऊपर पहुंच जाएंगे। जो हमारी स्टेट तो सही है, डिस्ट्रिक्ट सही है, एसी, पीसी वो सही है। यदि करेक्शन करना चाहते हैं तो उसके अंदर कर सकते हैं। अब यहाँ पे, यहाँ पे क्या कहा है, आप डिटेल्स, आपकी डिटेल्स एडिट करना चाहते हैं तो, या आधार कार्ड लिंक करना चाहते हैं, आप जो सिक्स बी नहीं भरते हो तो ये चीज़ें भरते हो तो यहाँ पे भी ये चीज़ें हो जाती है, तो आपका कार्ड भी नहीं आ जाएगा। उसके बाद में आपका जो है आधार कार्ड भी लिंक हो जाएगा। अब यहाँ पे आधार डिटेल्स मांगी जा रही है, यदि है तो रख सकते हैं आप, यहाँ पे आधार डिटेल डाल सकते हैं। और मोबाइल नंबर जरूर जोड़े, यहाँ पे सेल के ऊपर क्लिक करके आप मोबाइल नंबर जरूर जोड़े। यदि मोबाइल नंबर लिंक नहीं है एपिक के साथ तो मोबाइल नंबर जरूर जोड़े। मेरे पास है, लिंक है, सब कुछ लिंक है, आधार कार्ड भी लिंक है, तो मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूंगा, न कि वहाँ पे जो है डिटेल्स को फिल करूंगा। इसके बाद में आई सबमिट एप्लीकेशन फॉर, यहाँ पे किसके लिए कर रहा हूँ मैं submit, issue for of new of replacement EPIC without correction, कोई करेक्शन नहीं किया और विदाउट। आप यहाँ पे अब ये सिलेक्ट नहीं कर सकते, पहले कर सकते थे यदि कोई आपको करेक्शन करना था तो पीछे बैक आपको जाना पड़ेगा। इसके बाद में आता है एक और application for issue replacement EPIC without correction. कारण क्या है आपके, यहाँ पे इश्यू करने का, तो हमारा लॉस्ट हो गया है, या फिर यहाँ पे डिस्टॉर्ट हो गया है, या due to reason ground control like flood आया, फायर कुछ हो गया ऐसा, अदर नेचुरल जो भी चीज़ें हुई, नेचुरल चीज़ें, बाढ़, फ्लड, जो बाढ़ कहते हैं या फायर से जल गया, वो चीज़ें होगी। फिर तीन कारण मिलते हैं, तीन में से जैसे मान लो लॉस्ट हो गया तो मैं लॉस्ट के ऊपर क्लिक कर लूंगा। यदि लॉस्ट है तो आपको एफ आई आर कॉपी यहाँ पे डालनी पड़ेगी। अब यहाँ पे लॉस्ट वाला तो आप नहीं डालें, उसके बाद में यहाँ पे डालना है डिस्ट्रॉयड, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, मतलब फायर में जल गया ये हो गया। उसके बाद में यहाँ पे आपको प्लेस डालना है, जिस प्लेस से आप डिक्लेरेशन कर रहे हैं। यहाँ पे क्या है, I hardly declare that the best of the my knowledge and believe that I am citizen of India and I am aware that making a statement of declaration which is false and which I know are believe to be false are do not believe to be true. In यहाँ पे डिक्लेरेशन है, आपको डिक्लेरेशन पढ़ सकते हैं, वरना आप प्लेस यहाँ पे डाल सकते हैं। प्लेस डालेंगे, यहाँ पे प्लेस डालेंगे, कोई भी प्लेस यहाँ पे जो आप जिस प्लेस से आप डिक्लेरेशन कर रहे हैं डाल लिया है। और यहाँ पे आज की डेट डाल दी है कि आज ही हमने आप सबमिट किया है ये फॉर्म। अब नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद में यहाँ पे आपको कैप्चर कोड है वो डालना है। तो यहाँ पे मैं कैप्चर कोड, जैसा कैप्चर कोड दे रखा है वैसे ही डालना है। जो ये ना आपको दिख रहे हैं ना वर्ल्ड, जो कि यहाँ पे दिख रहे हैं, ये सब छोटे होते हैं, स्मॉल होते हैं। आपको यहाँ पे देखना है, बड़ा तो आपको डालना ही है, सब स्मॉल ही होते हैं। तो कई बार क्या होता है, हम बड़ा डाल देते हैं तो फिर क्या होता है, हमारा कैप्चर है रॉन्ग बता देता है। तो यहाँ पे सभी आपका जो होने वाला है वो स्मॉल ही होने वाला है। जैसे यहाँ पे जीरो सी यहाँ पे आ गया। अब प्रीव्यू करेंगे, प्रीव्यू के बाद में आपका वैसा ही फॉर्म फिल हो जाएगा। अब हम सिर्फ रिप्लेसमेंट के लिए कर रहे हैं तो ज़्यादा यहाँ पे कुछ आता नहीं है, फोटो नहीं आता है। तो यहाँ पे जो है अब हम सबमिट के ऊपर क्लिक कर लेंगे। यदि कोई एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पे कर सकते हैं। इसके बाद हम सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए, are you sure you want to submit this form, तो आप क्या श्योर हैं? तो हम यस श्योर है, यस के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपका एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट है, एक्नॉलेजमेंट नंबर है, रेफरेंस नंबर है, आपका जनरेट हो जाता है। इसके लिए आप स्टेटस देख सकते हैं। आप होम के ऊपर जाएंगे तो ट्रैक योर एप्लीकेशन, इसके ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे जो है आपका रेफरेंस नंबर डालेंगे, आप स्टेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे करेंगे तो आपको वो स्टेटस दिख जाएगा कि आपका जो वोटर आईडी कार्ड है वो कहाँ तक पहुँचा है, क्या बीएलओ ने अप्रूवल किया है या नहीं किया है। तो बीएलओ भी अप्रूवल करता है, बीएलओ अप्रूवल नहीं करेगा तो आपका जो आ, कार्ड है वो जनरेट नहीं होगा, नया कार्ड नहीं आएगा आपके घर। तो ये आएगा आपका बाय पोस्ट आएगा। और कई बार होता क्या है, पोस्ट ऑफिस का एड्रेस सही नहीं रहता है, आपके कार्ड के ऊपर मेंशन सही नहीं रहता है, तो होता क्या है कि ये बीएलओ के पास ही आ जाता है। आप बार बार रिप्लेस करोगे तो बीएलओ के पास ही ये चीज़ें आएगी। इसके लिए आपको कोई पैसा नहीं देना है, फ्री में ही आपका जो है जो यहाँ पे चेंज हो जाता है ये कार्ड, आपको कोई भी पैसा नहीं देना होता है। हो सकता है कोई लिमिट हो आने वाले समय में, फिलहाल तो आप अनलिमिटेड कार्ड्स ऑर्डर कर सकते हैं इससे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और वीडियोस के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।